दिल्ली सरकार की गुनेगारों के प्रती जो सहन्भुति है और उसका ये नतीजा है कि दो साल धाई साल उनको सुचना ही नहीं दी उनको नोटी से नहीं दी इसके कारण उन्हें अपिल नहीं किया अब उन्हें अपिल किया अब इनके वकील परसो खड़े हुए कोट में और राहुल मेहरा और उन्होंने कहा कि 22 को भासी नहीं लग सकती पूरा देश 22 को भासी लगे एक बार देश के बहुत अट्टल बदमाशों को कि यह सोच रहा है कि यह देखना चाहता है और अब आम आदमी पार्टी के राज्य सरकार के वकिल कह रहे कि 22 को भासी नहीं हो सकती क्यों क्यों कि अभी आपील का वक्त आ है यह वक्त दिया किसने है कि यह अगर 2017 में सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के बाद एक सप्ता में अगर उनको नोटीस दिया जाता तो आज तक सारे उनके जो अपील के अधिकार है वो खतम होके वो कभी के फासी लटक चुके होते हैं कि देश को एक न्याय मिलता कि इतना गुरासपत काम करने के बाद उनको एक न्याय की भावना होती और गुनेगारों को एक सबक होता लेकिन ऐसा नहीं हुआ दिल्ली सरकार के इस पूरे व्यभार से जनता शुब्द है जनता जाब मांगेगी कि क्यों दिले किया मुझे देखकर बहुत दुख हुआ कि केंद्र सरकार में एक सीनियर मंत्री एक इतने समविदन शील मसले पर देश के सामने इतना बड़ा जूट बोल रहे हैं मुझे आश्चरे हुआ और दुख भी हुआ यह देखके कि उनको जरा भी हिचक नहीं हुए इतना बड़ा जूट बोलते हुए इतने बड़े समविदन शील मसले पर जिसका इंतजार पूरे देश के लोग कर रहे हैं पूरा जश्टिस सिस्टम कर रहे हैं कि निर्भया के पैरेंट्स कर रहे हैं हर लड़की कर रहे हैं हर लड़की का भाई कर रहे हैं हर लड़की के माता-पिता कर रहे हैं और आप उस पर छूट बोल रहे हो सरया बलातकारियों को जल्द से जल्द सजा उनको जल्द से जल्द फासी दिल्वाने के पक्ष में है लेकिन आप हमारे वोपर डालोंगों कि दिली सरकार ने नहीं किया, आपकी सरकार ने परकाश जावड़ेकर जी मैं आप से कहना चाहता हूँ पुलिस आपकी गिंडी में लोइंन लोडर्र की कि ही जिम्मेदारी आपकी कि ह jsem वकिस्टी आप की तिहाड का प्रशाशन आपका यह तिहाड का डीजी आपका तिहाड़ आपकी और अपके रहा हूं आप ने मी किया है कि आप सरकारम ने मैं आप से पूछना चाहता हूं प्रकास जाओडिकर जी मैं दिल्ली पुलाणाद्य साथ को अबर है कि नहीं है ती सिटा करेंते सिटा कि लें से आप को जिम्मेदारी और फिलियर नहीं रहलत जाता जहां कि लापरवाई से यह चुनाएं के बिद्लित yum it's a tip से चीजों को तरु को बढ़ रदाहे हैं लोगों को मैं जानता हूँ आपके पास मुद्दे नहीं है मैं जानता हूए नाफ के पास में कोई काम नहीं दिखाने के लिए और आपकी जमीन खिसक गई है दिल्ली चुनाव में लेकिन इतने संवेदन शील मुद्दे पर इतने घटिया बयान बाजी मत करिए प्रकास जावेकर जी आप पूछे अपने यहां पर हो मिनिस्ट्री से आप पूछे हमें शाजी से कि दिल्ली पुलिस उनके पास थी उनना क्यों नहीं क्यों नहीं किया आप पूछे हमें शाजी से कि क्यों जिम्मेदारी लेने से बख्ष रहे हों आप जूट बोल रहे हैं चुनाव से पहले आके लोगों के सामने आप बढ़गला रहे हैं लोगों को मैं आप से पूछना चाहता हूं कि आपकी सरकार ने देर क्यों कूँ खांपासी चुड़ा देंके देर के